TVS sport 125 के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गाड़ी आपको कब तक देखने को मिल जाएगी, गाड़ी में आपको कौन-कौन से फीचर्स, क्या-क्या चेंजेस, क्या-क्या अपडेट्स मिलेंगे, गाड़ी की जो पावर फिगर होगी, परफॉर्मेंस होगी, माइलेज होगी, प्राइस होगा, क्या होगा, सब के बारे में एक एक करके बात करने वाले हैं। तो भाई वीडियो को पूरा वॉच करना, आपको काफ़ी अच्छी नॉलेज देने वाले हैं, बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी के चेंजेस के बारे में। तो इसका भाई जो लुक है, जो डिज़ाइन है, उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हैवीनेस देखने को मिलेगी भाई। जी हाँ, जिससे कि गाड़ी जो है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और काफ़ी ज़्यादा आई कैची लगेगी। गाड़ी के जो फीचर्स हैं वो भी ब्रांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देगा। जैसे कि भाई आपको मिल जाता है राइडर में फुल्ली एलईडी का हेडलाइट, तो आपको आने वाले टाइम में जो sport है TVS की, इसमें भी आपको फुल्ली एलईडी का हेडलाइट मिल जाएगा। साथ ही भाई ब्रांड आपको गाड़ी में प्रोवाइड करा देगा एलईडी के डीआरएल भी। बाकी जो टेल लाइट है, जो टर्न इंडिकेटर्स हैं, ये आपको पुराने वाले सेम मिलेंगे हेलोजन बल्ब के। और गाड़ी का जो मीटर कंसोल है sport का, जो आपको मिल जाती है 110 सीसी की, अभी आपको मिल जाता है फुली एनालॉग मीटर कंसोल, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। लेकिन वो भी आपको भाई मिल जाएगा 125 सीसी वाले मॉडल में फुली डिजिटल भाई जो कंसोल आपको मिल जाता है राइडर में, रेडियन में, वही आपको मिलेगा sport 110 में। और इसका भाई जो होगा अगला चेंज भाई, वो होगा गाड़ी का टैंक भाई। वहाँ पे आपको टैंक काउल देखने को मिल सकता है, जिससे कि गाड़ी बहुत ज़्यादा शार्प लगेगी टैंक वाइज। बाकी भाई इसमें आपको मिल जाएंगे तीन चार तरह के नए कलर्स, तीन चार तरह के बिल्कुल ही नए ग्राफिक्स। और भाई गाड़ी में जो है इंजन में आपको अब मिलेगा सिर्फ सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन, भाई किक स्टार्ट अब आपको नहीं मिलेगा। जैसे कि भाई जो राइडर है उसमें आपको किक स्टार्ट नहीं मिलता है, तो आपको sport में भी अब किक नहीं मिलेगी आने वाले कुछ अपडेट में। बाकी भाई गाड़ी में जो भाई आपको मिल जाएगा फ्रंट में सिंगल डिस्क ब्रेक का ऑप्शन, पीछे आपको मिलेगा ड्रम ब्रेक। और भाई इसमें आपको हो सकता है कि मिल जाए एबीएस, जिससे कि भाई गाड़ी की जो सेफ्टी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और भाई आपसे एक सवाल है, वो भी आप बताना, आपको भाई सेफ्टी से मतलब है कि आपको मतलब है फीचर से, वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और इसका भाई जो होगा डायमेंशन, जो होगा वेट ना, उसमें आपको बहुत ज़्यादा मिल जाएगा चेंज, क्योंकि भाई जो इंजन है वो आपको मिल जाएगा राइडर 125 वाला ही भाई आपको मिलेगा sport में, जिससे कि गाड़ी की जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी। और जो होगा माइलेज वो आपको हल्का सा कम मिलेगा, लेकिन भाई गाड़ी काफ़ी अच्छी हो जाएगी।
और भाई इसका जो टायर का प्रोफाइल है उसमें भी आपको चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। आगे आपको मिल जाएगा 80 एम एम का टायर, पीछे आपको मिल जाएगा 100 एम एम का टायर। तो भाई टायर तो मिल रहा है वाइडर अभी के मुकाबले। और भाई फ्रंट में आपको मिलेगा वही टेलीस्कोपिक का फॉर्क, पीछे आपको मिलेगा वही ट्विन शॉक एब्जॉर्बर। भाई इसमें आपको मोनोशॉक नहीं मिलेगा राइडर की तरह। और भाई जो इंजन है वो आपको 124.8 सीसी का three valve air plus oil cooled देखने को मिलेगा। और भाई जो होगी पावर वो आपको मिल जाएगी 8.35 किलो वाट की, और जो होगा टॉर्क वो आपको मिलेगा 11.2 एनएम का। भाई साथ ही आपको मिलेगा गाड़ी में single cylinder five speed gear box, जिससे कि भाई ये आपको 110 तक का टॉप एंड और आपको भाई 65 प्लस का माइलेज अचीव करा देगी। और भाई ये गाड़ी लॉन्च होगी 2023 के मार्च मंथ तक का। भाई ऐसी कुछ अपडेट निकल के आ रही है अंदर से। और भाई इसका जो इंजन है भाई वहाँ पे आपको काउल वगैरह देखने को मिल जाएगा। तो भाई आप लोग गाड़ी का वेट करना चाहो तो कर सकते हो। और इसका भाई जो होगा प्राइस वो आपको इजीली एक्स्ट्रा देखने को मिल जाएगा 10 से लेके बारह हज़ार रुपये तक का। तो भाई आप लोग इतना प्राइस एक्स्ट्रा मान के चलो। तो भाई जो वीडियो है ना इसे आप कर दो लाइक, और भाई जो चैनल है साथ ही आप इसे कर लो सब्सक्राइब। और भाई जो इंस्टा आईडी है उसे भी आप जाके फॉलो करते रहो। भाई आप सपोर्ट बहुत अच्छा दिखा रहे हो इंस्टाग्राम पे। तो बाय।